टेस्ट सीरीज के लिए प्रिपेशन करते टाइम एक चेप्टर को कम्प्लीट करने के बाद ही दूसरे चेप्टर पे जम करने की गलती ना करे फिजिक्स, केमेस्ट्री, बोटनी, जुलोजी कि जितने भी चेप्टर्स टेस्ट सीरीज में आ रहे हैं उन सब के basic concept पर formula टीचर के notes या short notes से पहले revise कर ले फिर आप सिर्फ उन्ही questions को solve करे परते time जिन questions में आपको doubt, difficulty या confusion था सबसने में दिक्कत आई थे सिर्फ उन्ही questions को attempt करे टेस्ट बुक से, टीचर के notes से, फिर आप P.Y.Q. solve कर ले फिर जिन topic का test है, उन्ही topic का एक full length paper जरूर करे क्योंकि आप कितनी भी concept पढ़ लो, आपको final exam में concept का revision नहीं करना, concept जाके पढ़ना नहीं है, वहाँ पे पढ़े हुए concept को perform करना है, और इसके लिए जरूरी है कि पहले से आप उस concept का application उसी तरह के paper में करके जाए, तो एक या दो full length paper आपको जरूर देना है, final test series के paper देने से पहले